हेलो दोस्तों GST and income tax platform में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जब भी आप लोग अपने Income Tax के अंदर अपनी tax की पेमेंट कर देते हैं, लेकिन tax की पेमेंट करते समय आपकी tax की लाइबिलिटी कुछ और होती है और पेमेंट आप उससे कम कर देते हैं, तो Income Tax पोर्टल आपकी लाइबिलिटी निकाल देता है जितना भी आप कम tax पे करते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आप वह लाइबिलिटी कैसे चेक कर सकते हैं जो Income Tax पोर्टल द्वारा आपकी निकाली गई है। फ्रेंड्स, वीडियो को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले आप यहाँ पर Income Tax की साइट को ओपन कर लेंगे, Income Tax डिपार्टमेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप लॉगिन पर जाएंगे। यहाँ पर एंटर your user ID में आप अपने पैन नंबर को डाल लेंगे। आप यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जो भी आपका Income Tax का पासवर्ड है आप यहाँ पर उसे डाल लेंगे। अगर आपको अपना पासवर्ड याद नहीं है तो आप यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप टिक करेंगे। नेक्स्ट आप यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपकी पहले से ही कोई डिमांड निकली हुई है तो इस तरीके से आपको पॉपअप मैसेज शो हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है Outstanding Demand. अगर यहाँ पे आप कोई रिस्पॉन्स देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे रिस्पॉन्स टू डिमांड्स, नहीं तो आप यहाँ पर इसे हटाने के लिए क्लोज पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप जाएंगे पेंडिंग एक्शन पर। सेकंड आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है रिस्पॉन्स टू Outstanding Demand, इस पर आप क्लिक कर देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप Income Tax और GST से रिलेटेड और सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो के सभी लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहां से हमारे सभी वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी जो भी डिमांड होती है यहाँ पर आपकी सभी वह शो हो जाती हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ demand reference number, assessment year, जो भी आपका असेसमेंट ईयर की डिमांड निकली होती है, टोटल कितनी Outstanding Demand है यहाँ पर वह अमाउंट होगी, उस पर जो भी आपका इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा वो आपका यहाँ पर नीचे से हो जाएगा। यहाँ पर जो आपको नीचे डेट दी हुई है यह वह डेट होती है जब यह डिमांड रेस की गई थी। यहाँ पे आपको दिया हुआ है मोड ऑफ सर्विस। फ्रेंड्स, यहाँ पर ही आपको मेल पर भी मैसेज आता है और बाय पोस्ट भी आपकी डिमांड आ जाती है, जो पोस्ट ऑफिस द्वारा आपको लेटर भेज दिया जाता है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे पहला है पे नाउ। अगर आप इसे डिमांड को पे करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप अपनी डिमांड को पे कर सकते हैं। सेकंड आपको दिया हुआ है डाउनलोड। आप यहाँ से डाउनलोड करके अपनी डिमांड को देख सकते हैं कि किस लिए आपकी डिमांड निकाली हुई है। थर्ड आपको दिया हुआ है सबमिट रिस्पॉन्स। आप कोई रिस्पॉन्स सबमिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और अपना रिस्पॉन्स दे सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर दो डिमांड निकली हुई हैं, जो सेकंड डिमांड आपकी असेसमेंट ईयर 2021 में निकाली गई है। अगर आप अपनी डिमांड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करेंगे।
यहाँ से उसे ओपन कर लेंगे। यहाँ पर जो डिमांड ऑर्डर का पासवर्ड होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपका पेन नंबर होता है लोअर केस में, स्मॉल लेटर में, और यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ रहती है। जैसे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एक अगस्त उन्नीस सौ निन्यानवे है तो आप यहाँ पे zero one zero eight nineteen ninety nine यहाँ पर आप डाल के उसे सबमिट कर देंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ। उसके बाद आप यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, ये इस तरीके से आपकी ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यदि आप यहाँ पर हिंदी में रीड करना चाहते हैं तो आप हिंदी में रीड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप नीचे की तरफ आएंगे। नीचे आपको यहाँ पर यह इंग्लिश में भी दिया हुआ है। जैसी आपको लैंग्वेज में देखना चाहते हैं आप यहाँ पर उस लैंग्वेज में इसे देखकर रीड कर सकते हैं कि आपकी डिमांड क्यों रेज की गई है। फ्रेंड्स, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो इनकी डिमांड निकाली हुई है वह फीस अंडर सेक्शन दो सौ चौंतीस एफ के अकॉर्डिंग निकाली हुई है। वापस इनकम टैक्स पोर्टल पे आएंगे। फ्रेंड्स, अगर यह आपकी डिमांड जो है जो सीपीसी के द्वारा निकाली गई है यह करेक्ट है तो आप यहाँ पे नाउ पे जाकर उसकी आप यहाँ पर पेमेंट कर दें। लेकिन अगर यहाँ पर यानी कि सीपीसी ने जो आपकी डिमांड निकाली है वह गलत है तो आप यहाँ पर उसका जो रिस्पॉन्स है वो सबमिट कर देंगे। अगर आप इस रिस्पॉन्स को देने में लेट करते हैं तो यहाँ पर आपका इंटरेस्ट कंटिन्यू चलता रहेगा। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फ्रेंड्स एक ऐसी नई अच्छी वीडियो के साथ में। Thank you for watching.